Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, 361 Wam limited की ओर से मार्च क्वार्टर की फिनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। अनऑडिटेड फाइनेंशियल रिजल्ट और या फिर ऑडिटेड फाइनेंशियल रिजल्ट कंपनी का आउट हो चुका है। क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल एंडेड का, जो कि कंसोलिडेटेड स्टैंडअलोन दोनों रिजल्ट है, और plus three point five rupees per equity share का फाइनल फाइनेंशियल ईयर का फर्स्ट इंटरिम डिविडेंड भी यहाँ पे जो है सो डिक्लेयर किया गया है। तो अब हम लोग चलते हैं कंपनी के फाइनेंशियल रिजल्ट्स पे गाइस, और पहले हम लोग बात करेंगे कंपनी के क्वार्टर एंडेड के ये कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स को हम लोग पहले कवर करेंगे, जो कि इस बार का यहाँ पे अगर देखा जाए तो कंपनी का जो यहाँ पे नंबर्स है करोड़ में दिए गए हैं, और इनकम है गाइस कंपनी का अराउंड 1051 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 670.6 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 530.5 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों की इनकम में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 728.3 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 435.6 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 330.4 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year की एक्सपेंस भी इंक्रीज किया इनकम के अकॉर्डिंग। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 322.8 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 235 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 200 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट था। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट कंपनी का है 242.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 192 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 155.4 करोड़ का प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। ईपीएस कंपनी का है 6.52 रुपीज का, quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। तो गाइस क्वार्टर एंडेड का जो रिजल्ट आया है कंसोलिडेटेड बेसिस पर बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश किया। अगर हम यहाँ फाइनेंशियल ईयर एंडेड की बात करें, इनकम है 2924.7 करोड़ का, 23 में 2061.5 करोड़ का इनकम है, जो कि इनकम में बहुत अच्छी ग्रोथ है। एक्सपेंसेस वन नाइनटीन हंड्रेड फिफ्टीन करोड़ का, ट्वेंटी टू थ्री में 1211 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था, जो कि एक्सपेंस में इंक्रीज होता हुआ नजर आया है इनकम के अकॉर्डिंग। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 1000.5 करोड़ का और 23 में 850 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है, जो कि इंक्रीज किया है इनकम के अकॉर्डिंग। और नेट प्रॉफिट 804.2 करोड़ का, 23 में 657 करोड़ का नेट प्रॉफिट है, जो कि इस बार इंक्रीज किया 657.9 करोड़ का प्रॉफिट है। बहुत अच्छी ग्रोथ देखने को मिला है। ईपीएस 21.86 रुपीज़ का, 23 से बहुत अच्छी ग्रोथ है। तो गाइस कंपनी का कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स अगर देखा जाए तो क्वार्टर एंडेड हो या फाइनेंशियल एंडेड, बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश किया है। Segment wealth management, asset management, इन दोनों से रेवेन्यू जनरेट कर रहा है, जो कि बहुत ही स्ट्रॉन्ग ग्रोथ है, क्योंकि इनकम और प्रॉफिट दोनों में इंक्रीज करती हुई नजर आ रही है। वहीं अगर हम इसके स्टैंडअलोन रिजल्ट्स को कवर करेगा इस, तो इनकम है 300, यहाँ पे अगर देखा जाता है 316.7 करोड़ का इनकम है, पिछले क्वार्टर में 208 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 144 करोड़ का इनकम है। Income quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज करती हुई नजर आ रही है। एक्सपेंसेस इस बार का कंपनी का पेश हुआ है 89.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 55 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 40.3 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर में ईयर ऑन ईयर में एक्सपेंसेस भी इंक्रीज किया है इनकम के अकॉर्डिंग। जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 153 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 103.7 करोड़ का प्रॉफिट है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर में, ईयर ऑन ईयर में दोनों में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट इस बार का 200.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 143 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 94.4 करोड़ का प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। ईपीएस 5.39 रुपीस का quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। तो गाइस कंपनी का जो रिजल्ट पेश हुआ, अगर हम यहाँ देखेंगे तो क्वार्टर एंडेड हो या फाइनेंशियल ईयर एंडेड, चाहे कंसोलिडेटेड हो या स्टैंडर्ड, बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश किया, क्योंकि इनकम और प्रॉफिट दोनों में इंक्रीज किया। लेकिन आज के इसके शेयर्स की बात करें तो 766.05 रुपीज़ पे क्लोज हुआ, 0.44% का फॉल देखने को मिला है। और गाइज यहाँ पे रिजल्ट जो आया आफ्टर मार्केट इसके रिजल्ट आया, मार्केट क्लोज होने के बाद इसके रिजल्ट आया है और कंपनी जो है सो बहुत हाई पे पहुंच गया था और यहाँ सपोर्ट लेता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन जिस तक रिजल्ट कंपनी पेश किया, कल के दिन कंपनी के शेयर्स में और भी अच्छी ग्रोथ देखने को मिल सकता है। तो इसलिए गाइस अगर आप इसके शेयर्स को ले रखें तो आप इसको होल्ड कर सकते हैं। गाइस अगर आप एंट्री लेने का सोचो तो आप एंट्री भी ले सकते हैं। लॉन्ग टर्म में आप इसके सॉरी यहाँ पे जो है सो आप एंट्री लेना चाहते हैं तो मैं को थोड़ा सा वेट कीजिए, करेक्शन होने दीजिए, उसके बाद आप एंट्री लीजिए। भले इसमें अगर शेयर की जो प्राइस है बहुत अच्छी ग्रोथ है, लेकिन अगर हम इसके चार्ट पैटर्न को देखेंगे गाइस तो कंपनी जो है जब भी ऊपर की ओर बढ़ता है गाइस तो ये वापस से फॉल होता नजर आता है, सपोर्ट लेता हुआ देखने को मिला है। इसलिए गाइस थोड़ा सपोर्ट लेने दीजिए, उसके बाद आप इसमें एंट्री लीजिएगा। तो अब हम लोग जो है वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.